Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फिर से एक बार हम चेकआउट करने की कोशिश करेंगे आपके पार्टनर आपके लिए क्या परेशान है या क्या सोच रहे हैं, फिर से रिश्ता जोड़ने के बारे में क्या सोच रहे हैं। अगर आप अलग हुए हैं एक दूसरे से तो जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी फीलिंग्स क्या है, क्या है उनकी इमोशंस, और साथ ही साथ इस रिश्ते में क्या बदलाव आएगा जानने की कोशिश करेंगे। जनरल रीडिंग है तो जो भी आपके सिचुएशन के साथ मैच होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। टाइमलेस रीडिंग है, इसका मतलब ये है कि आज देखें या उसके बाद कभी भी आप देखें इस रीडिंग को, आपकी सिचुएशन के साथ ये मैच ज़रूर करेगा। सभी राशि वालों के लिए है, चाहे आप सिंगल है, मैरिड है या किसी भी टाइप के रिलेशनशिप में है और परेशान है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। कुछ ना कुछ गाइडेंस और मोटिवेशन आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए जल्दी से अपने पार्टनर को ज़रूर याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। जितने भी लोग अभी इस वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके पार्टनर की current feelings आज क्या है, क्या है उनकी एनर्जी, क्या सोच रहे हैं वो इस रिश्ते के बारे में, जानने की कोशिश करेंगे। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। आर्क एंजल गैब्रियल मुझे प्लीज़ गाइड करें। आर्क एंजल राफेल मुझे प्लीज़ गाइड करें। आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें। मुझे बताएं क्या है current feelings मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की, करंट इमोशंस क्या है, प्लीज़ बताएं। सबसे पहले जो कार्ड आया है वो है two of swords. Two of swords की एनर्जी यही कहती है कि अभी इस वक्त इनको कुछ ना कुछ फैसला लेना है, लेकिन अटके हुए हैं कि क्या करें, किसकी सुने किसकी ना सुने, खुद के दिल की सुने या फिर किसी और की सुने। जैसे कि हो सकता है ना कि रिश्ता जुड़ने में बहुत सारे लोग उसमें इंक्लूड होते हैं या फिर आपके साथ जुड़े होते हैं, जैसे कि आपकी फैमिली हो सकती है आ, या फिर उनकी फैमिली हो सकते हैं, उनके दोस्त हो सकते हैं, फैमिली के रूल्स रेगुलेशन ट्रेडिशनल फैमिली हो सकती है। तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को अगर कोई समझाने वाला मिलेगा तो ये सही फैसला ज़रूर लेंगे। अभी इस सिचुएशन में है जहाँ पर अटके हैं, लेकिन इस सिचुएशन से उनको निकलना है, आगे बढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर वो स्टक है। उनकी सोच विचार कंफ्यूज कर रहे हैं उनको। एक मन इनका कहता है कि आगे बढ़ना चाहिए, आपका साथ देना चाहिए, जो उन्होंने वादा किया है आपसे वो निभाना चाहिए, आपके पास आना चाहिए। अगर वो दूर है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, तो उनको लगता है कि आपके पास आना चाहिए। दूसरा दिल ये कहता है कि नहीं, फैमिली की बात माननी चाहिए, या फिर अगर ये शादीशुदा है तो फिर थर्ड पर्सन, third party की बात माननी चाहिए, ऐसा कुछ लगता है। मतलब फंसे हुए मुझे दिखाई देते हैं और कुछ फैसला नहीं ले पा रहे, जिसके वजह से परेशान है।
तो दो नंबर का कार्ड है तो हो सकता है ना कि दो महीने से आप दोनों सेपरेट हैं, हो चुके होंगे आपको दो महीने करीबन, ऐसा भी लगता है। और साथ ही साथ ये पर्सन की फीलिंग्स मुझे ऐसे लगते हैं कि आपके पास आने आना तो चाहते हैं, लेकिन इनकी सोच जो है ना वो पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है। इनकी जो विचार है आपको लेकर वो नेगेटिव है। प्यार होने के कारण भी नेगेटिव सोच इनकी है, इसलिए ये पर्सन थोड़े से दूर आपसे है या फिर अटके हुए हैं उसी सिचुएशन में, निकल नहीं पा रहे। तो इनको किसी के सहारे की जरूरत है या फिर आ, कोई समझाने वाला ना कि तुम जाओ जी लो अपनी जिंदगी, जैसे कि हम कहते हैं ना जाओ सिमरन जाओ जी लो अपनी जिंदगी, ऐसा कोई कहने वाला है चाहिए इनको, तब ये आगे बढ़ेंगे, ऐसा मुझे फील होता है। तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि या कुंभ राशि के पर्सन हो सकते हैं। दो नंबर का कार्ड है जो कि नेगेटिव कार्ड है। कहीं ना कहीं अगर आ, ये पर्सन अपना फैसला लेंगे, अपने दिल की बात मानेंगे तो एनर्जी उनकी पॉजिटिव जरूर होंगी। अभी नेगेटिव एनर्जी दिखाई देती है जहां पर फैसला नहीं ले पा रहे। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर फिर से नेगेटिव कार्ड ही आया है, सेवन ऑफ कप्स। इसका मतलब ये है ना कि आ, इनके सामने रिश्ते हैं बहुत सारे, घर के लोग इनकी शादी करवाना चाहते हैं और रिश्ते लेकर आए हैं और कहीं ना कहीं आ, एक कोई इनको गाड़ी दे रहा है तो दूसरा कोई बंगला दे रहा है, कोई बिजनेस में पार्टनर बना रहा है। इस टाइप के रिश्ते बहुत अच्छे अच्छे आ रहे हैं, सपने दिखा रहे हैं लोग इनको और ये कंफ्यूज्ड है। लेकिन इनका दिल यही कहता है ना कि ये टेम्परेरी चीजें होती है, जैसे कि पैसा आज है कल नहीं होगा, बिजनेस आज अच्छा है कल नहीं रहेगा, लेकिन इंसान का प्यार एक बार आपने खो दिया तो हमेशा के लिए खो दिया। तो इनका दिल मानने के लिए तैयार नहीं है, भले इनके सामने सब कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं, अच्छे अच्छे जैसे कि प्रपोजल्स हैं, लेकिन इनका दिल कहीं ना कहीं आप में ही अटका हुआ है और वो कहीं ना कहीं नहीं मान रहा है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन फैसला तो लेंगे लेकिन थोड़े टाइम के बाद आपको रुकना ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि इनका दिल है कि मानता नहीं आपको छोड़कर किसी और के साथ रिश्ता जोड़े या ज़िंदगी की नई शुरुआत करें, ऐसा इनको बिल्कुल नहीं लगता है। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि। साथ ही साथ केतु का कार्ड है, सात नंबर केतु। केतु यानी इस पर्सन के पास दिमाग नहीं है, सिर्फ बॉडी है लेकिन दिमाग काम नहीं कर रहा है, क्राउन चक्र ब्लॉक्ड है, तो सही फैसला नहीं ले सकते या फिर हर किसी की बात हाँ हाँ करके मानते हैं, मतलब किसी को नाराज नहीं करना है, इस टाइप का स्वभाव है। और ऐसे लोगों का लोग ना फायदा भी उठाते हैं। तो ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है कि लोग फायदा उठा रहे हैं।
सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी यही कहती है ना कि अभी तक वो कंफ्यूज्ड है और डिसीजन नहीं ले पा रहे। तो कहीं ना कहीं जब तक ये डिसीजन में ये आपके साथ शादी करना चाहते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं एम्प्रेस का कार्ड आया है, तो इनका मन कहता है ना कि आपके साथ ही शादी हो, आप आपकी तरफ वो अट्रैक्टेड है, स्ट्रांगली अट्रैक्टेड, मतलब आपको छोड़कर किसी और के बारे में सोचना इस पर्सन के लिए जैसे कि नामुमकिन है, नहीं सोच सकते, नहीं सोचना चाहते। खास बात यह है कि नहीं सोचना ही नहीं चाहते हैं। हाँ, आपका जैसे कि ना इतना इम्पैक्ट है इस पर्सन के ऊपर, या इस पर्सन की ज़िंदगी में आपने खुशियाँ लाई हैं, तो कहीं ना कहीं भले अभी बुरा वक्त है, लेकिन इसके पहले तो बहुत खुश थे वो पर्सन आपके साथ। आपने उनको प्यार दिया है, समझा है, एक जगह दी है अपनी ज़िंदगी में, इनकी फ़िक्र की है, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें इतना भूलना आसान नहीं होता है इंसान को। तो कहीं ना कहीं आपकी याद सता रही है और ये पर्सन आपके साथ ही खुश रह सकते हैं, क्योंकि एम्प्रेस यही कहता है कि ये पर्सन की शादी आपके साथ ही होगी और कहीं ना कहीं आपका भी दिल कहता होगा कि इस पर्सन की शादी आपके साथ होगी या फिर वो आपको मिस कर रहे हैं, आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं, तो वो सच बात है, क्योंकि यहाँ पर वही लगता है कि एक नई शुरुआत है। साथ ही साथ यहाँ पर एक हस्बैंड वाइफ मुझे दिखाई देती है जो बहुत दुखी है क्योंकि बच्चा नहीं है उनकी ज़िंदगी में, या शादी को बहुत साल हो गए और बच्चे का वेट कर रहे हैं, तो कोई किसी को प्रेगनेंसी की न्यूज़ मिलने वाली है। अगर आपने कुछ रेमेडी की है, अगर आपने कुछ उपाय किया है, तो कहीं ना कहीं आपको खुशखबरी मिलने वाली है, ऐसा भी मुझे लगता है। साथ ही साथ अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी लाइफ में करियर को लेकर, जैसे कि आपको जॉब कुछ आपकी मनपसंद का जॉब नहीं मिल रहा है या बिजनेस में मनपसंद का इनकम आपको नहीं मिल रहा है, तो वहां पर भी एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आएगा। ओवरऑल अच्छी एनर्जी आ रही है, फ्यूचर एनर्जी, जहां पर सारे सपने आपके सच होते हुए मुझे नजर आते हैं। तो स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि कंप्लीशन है उस पर्सन के साथ, आपके पार्टनर के साथ। वो आना चाहते हैं दोबारा आपकी ज़िंदगी में और आपको अपनाना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और इस बार जो आएंगे वो कमिटमेंट के साथ, यानी कि फैमिली के अगेंस्ट भी जाकर आपको अपना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है कंफ्यूजन है, भले इनको अभी रास्ता नहीं दिखाई देता है, लेकिन आने वाले तीन महीने के अंदर ये पर्सन या तीन हफ्ते के अंदर ये पर्सन आपके पास ज़रूर होंगे। मुझे यही फील होता है कि ये पर्सन किसी भी हाल में आपको खोना नहीं चाहते और आपके साथ रिश्ता तोड़ना नहीं चाहते, तो रखना चाहते हैं वो रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए और कहीं ना कहीं रीयूनियन चाहते हुए मुझे नजर आते हैं। एम्प्रेस का कार्ड और सभी बारह राशियां उस कार्ड में आती हैं। तीन नंबर का कार्ड है, जुपिटर यानी कि गुरु की एनर्जी है, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत ही पढ़े लिखे हैं, नॉलेजेबल हैं, अच्छा बिजनेस करते हैं या अच्छा काम करते हैं। हर चीज़ में इस पर्सन को सक्सेस तो मिल ही रही है या मिलने वाली है, लेकिन लव लाइफ में कहीं ना कहीं इस पर्सन के आ, जैसे कि इनका जो दिल आ, कहता है वो उनको करने को नहीं मिलता है। जैसे कि अगर वो आपसे शादी करना चाहते हैं तो कोई ना कोई बीच में आता है और रिश्ता तोड़ने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आता है, जिसे पर्सन किसी भी हाल में तोड़ना नहीं चाहते। तो यहाँ पर एक पॉजिटिव कार्ड आपके लिए आया है कि एम्प्रेस है तो शादी होगी, आपका रिश्ता जुड़ेगा, रीयूनियन की वाइब से। देखिए यहाँ पर आ, आपको विश्वास है, इस पर्सन के ऊपर विश्वास है। यहाँ पर फूल का कार्ड, यानी आपने पागलों जैसा विश्वास रखा है इस पर्सन के ऊपर, इनके प्यार के ऊपर, कि आपको पता है कि ये पर्सन के साथ इतना वक्त आपने गुजारा है तो ये धोखेबाज तो नहीं हो सकते। आपको इतनी आसानी से भूलने वाले आप इंसान तो हो ही नहीं कि अचानक भूल भुला दिया या फिर आगे बढ़ लिया आपको छोड़कर, नहीं। आपने इनके दिल में जगह बनाई है और वो आपको पता है कि आपने ऐसी जगह बनाई है ना कि इनको सात जन्म तक आपकी याद आएगी आएगी। ये पर्सन मूव ऑन नहीं कर सकते आपके बिना, ऐसा भी मुझे लगता है और कहीं ना कहीं आपको भी लगता है। तो ये सच बात है। आप अभी ऐसे है ना कि ज़्यादा टेंशन नहीं ले रहे। आपको पता है कि अगर इंसान को आना है तो वो आएंगे, क्योंकि ये ज़िद्दी टाइप के हो सकते हैं या अपनी दिल की सुनने वाले इंसान है, क्योंकि इतना दिन अगर आपने इतना समय इस पर्सन के साथ बिताया है या फिर फ़ोन पर अगर बात की है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में, तो कुछ ना कुछ उस पर्सन का स्वभाव कैसा है, क्या उनकी आदत है, सब कुछ आपको पता होगा। तो आपका दिल कहीं ना कहीं यही कहता होगा ना कि ये पर्सन अभी नहीं है आपके पास, लेकिन थोड़े ही दिनों में, थोड़े ही हफ्ते में ये पर्सन आपके पास ज़रूर आएंगे, ऐसा आपका दिल कहता है। और जब आपका दिल कहता है तो वो झूठ कभी नहीं कहता है। तो कहीं ना कहीं आप भी इंतज़ार कर रहे हैं और पर्सन भी आपकी तरफ ही आते हुए मुझे नजर आते हैं और नई शुरुआत करेंगे, लेकिन आपको सोच समझकर कदम उठाना है। फिर से वही एनर्जी आ रही है कि पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं। घोड़ा इतना तेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जल्द से जल्द ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं। बारह नंबर का कार्ड है और तीन नंबर की एनर्जी फिर से जुपिटर की एनर्जी आई है, गुरु की एनर्जी, कि ये पर्सन अपनी दिल की सुनना चाहते हैं और आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपके साथ एक रीयूनियन चाहते हैं, आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं, इस रिश्ते को नाम देना चाहते हैं। तो स्ट्रांगली पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पर आई है, जहाँ पर ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। तो आपको बेफिक्र रहना है, क्योंकि पर्सन तो आपकी तरफ आ रहे हैं, तो इनकी खुशी कहीं ना कहीं आपके साथ जुड़ी हुई है और ये पर्सन किसी भी हाल में आपको खोना नहीं चाहते। साथ ही साथ इनका थॉट प्रोसेस, अगर ये आपके बारे में बहुत ज़्यादा गुस्से में थे तो इनका गुस्सा शांत हो चुका है। अगर ये पर्सन को लगा था कि रिश्ते में आ, कुछ दम नहीं है या इस रिश्ते में आगे जाएगा, फ्यूचर कुछ नहीं है, ऐसा उन्होंने सोचा था, खुद ही सोच लिया था। तो कहीं ना कहीं इस पर्सन का भी लगने लगा है कि आप ही सही लाइफ पार्टनर हो सकते हो, ऐसा मुझे लगता है। इसलिए ये पर्सन आ रहे हैं और इनका मूवमेंट बहुत तेज है, इसलिए मुझे लगता है ना कि तीन हफ्ते के अंदर ये पर्सन आपकी तरफ आने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर कुछ कार्ड गिरा है वो लेंगे और भी कुछ कार्ड्स लेने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स आ रहे हैं आपके लिए आज। तो कहीं ना कहीं आ, बुरी हालत हुई है पर्सन की आपसे बिछड़ कर। ऐसा लगता है कि इनको कोई समझाने वाला नहीं है, समझने वाला भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन खुद को समझा रहे हैं और स्ट्रांग बनने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी का फैसला ले रहे हैं। इनके चक्रास बैलेंस में आ रहे हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन अगर बैलेंस में आएंगे तो आपके प्यार को समझेंगे और कहीं ना कहीं वही मुझे एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है। सेवनटीन नंबर का कार्ड है और द स्टार यानी कि उम्मीद है, डिवाइन कनेक्शन है। तो ये पर्सन कहीं ना कहीं सब कुछ छोड़कर आपकी तरफ आना चाहते हैं या सब कुछ छोड़कर आपको अपनाने की कोशिश करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। एक दूसरे को समझेंगे और इनकी इमोशंस और फीलिंग्स मुझे दिखाई देती है। इनकी दिल की भावनाएं मुझे यही कहने की कोशिश करते हैं कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता, नहीं जी सकती, ऐसी इनकी फीलिंग्स है अभी। मतलब किसी भी हाल में आपके साथ उनको रहना है, आपके साथ अपनी ज़िंदगी गुजारनी है और जो भी रुकावटें हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उसे भी निपटना चाहते हैं, वो उसको भी दूर करना चाहते हैं। प्रॉब्लम्स उनको नहीं चाहिए ज़िंदगी में। एक हंसती खिलती आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं जिसमें तकलीफें ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो, किसी की दुश्मनी ना हो, एक सीधी सादी ज़िंदगी, हैप्पी लाइफ आपके साथ चाहते हैं, इतना ही चाहते हैं। बड़ी बड़ी उम्मीद नहीं है इस पर्सन को, ना ही आपको। आप भी वही चाहते हैं ना कि पा, पार्टनर का साथ आपको मिले बस। आपको आ, सोना, गाड़ी, बंगला ये सब नहीं चाहिए। यहाँ पर मुझे जजमेंट का कार्ड यही कहने की कोशिश करता है कि अभी वो वक्त आया है जहाँ पर पर्सन को फैसला लेना होगा। जजमेंट यानी कि आ, ये पर्सन ने अगर आ, जैसे कि वादा किया आपसे और फिर आपसे दूर गए हैं, तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स और डिवाइन की पावर, एंजल्स की पावर इनको बताने की कोशिश कर रही है। इनके सपने में आकर इनको सपने आते हैं कि तुम जाओ, जिसको तुमने वादा किया है उसको निभाओ, अगर नहीं निभा सकते तो वो क्लैरिटी दे दो, क्योंकि अगर तुम किसी को जैसे कि वादा कर कर मुकर जाते हो या वादा नहीं पूरा करते हो, तो कहीं ना कहीं आपको इस जन्म में या अगले जन्म में वो कार्मिक बैगेज आप कैरी करते हैं, जहाँ पर आपको भी धोखे मिलते हैं। क्योंकि इस लाइफ में आपने किसी को धोखा दिया है तो अगली ज़िंदगी में आपको हंड्रेड परसेंट धोखा ही मिलेगा। तो कहीं ना कहीं एंजल्स उनको बताने की कोशिश करते हैं कि जो सही है उसके साथ जाओ और जो गलत है उसका साथ छोड़ो। अगर फैमिली तुमको लगती है कि गलत है, बहुत ही डोमिनेटिंग है, बहुत अपना चलाती है और तुम्हारी खुशी के बारे में नहीं सोच रही है, तो तुम अपने लिए खुद के लिए डिसीजन ले लो। तुम्हारी खुशी किसके साथ है वो सोच कर डिसीजन ले लो, क्योंकि एंजल्स और डिवाइन उनको सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पर दोनों कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव हैं, सत्रह नंबर और बीस नंबर। नेक्स्ट यहाँ पर मुझे अकेलापन दिखाई देता है, दोनों तरफ से अकेलापन है और दोनों आ, कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ ही खुश रह सकते हैं, ऐसी एनर्जी आ रही है। तो कहीं ना कहीं आपके इंतजार खत्म होगा और ऐसा भी लगता है कि ये दुखी है पर्सन, भले आपसे जाते वक्त गुस्से में हो सकते हैं आ, या फिर आपसे जाते वक्त रिश्ता तोड़ते वक्त आ, ये थोड़े घमंडी प्राउड थे कि चलो ये मुझे पता है कि ये तो वापस मेरे पास आएगा या आएगी, ऐसे सोचकर वो थोड़े से एग्रेसिव नेचर में गए थे आपसे दूर। लेकिन क्या हुआ उस वक्त ना, जैसे ये दूर गए और आपने इनका साथ छोड़ा तो ये पर्सन की ज़िंदगी जैसे बिखर गई, इनकी ज़िंदगी में कुछ खुशी नहीं बची या फिर इनको खुशी नहीं फील हो रही थी। सब कुछ होकर भी इनको अकेलापन महसूस हो रहा था, सब कुछ होकर भी इस पर्सन को लगता था कि कुछ तो कमी है मेरी ज़िंदगी में। जैसे कि हम कहते हैं ना कि ज़िंदगी जीना और ज़िंदगी एंजॉय करना दोनों अलग-अलग बातें हैं बातें हैं। तो कहीं ना कहीं थोड़े लोग क्या होते हैं कि चलो घिसी पिटी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं और थोड़े लोगों को हर मोमेंट हर दिन एंजॉय करके आगे जाना है, अपना एक हर एक सपना पूरा करके आगे जाना है, ऐसा लगता है। ताकि जब हम दुनिया में इस नहीं रहेंगे तब हमको लगना लगना चाहिए कि हमने अपनी ज़िंदगी जी ली, सारे सपने हमारे पूरे कर दिए। तो आपकी एनर्जी यहाँ पर मुझे ऐसे लगती है कि आपकी खुशियाँ जुड़ी तो है इस पर्सन के साथ, लेकिन अभी आप चाहते हैं ना कि ये पर्सन खुद आपकी ज़िंदगी में आए, आप इनके पीछे नहीं पड़ना चाहते या फिर आप इनको ज़बरदस्ती पकड़कर आ, मेरे से शादी करो या मेरे को अपनाओ, मेरे को कमिटमेंट दे दो, ये सब चीज़ें आप नहीं करना चाहते। ये चीज़ें सब कर चुके हैं आप और आपने नतीजे नतीजा भी देख लिया है कि ये पर्सन अपनी मन की चलाते हैं। तो अभी आपने भगवान के ऊपर छोड़ दिया है, यूनिवर्स के ऊपर छोड़ दिया है, क्योंकि जब सभी रास्ते बंद हो जाते हैं इंसान की ज़िंदगी में तो एक ही रास्ता बचता है जो कि भगवान की तरफ ही जाता है।
तो यहाँ पर मुझे डिवाइन की ब्लेसिंग्स दिखाई देती हैं, जिसकी वजह से ये पर्सन आपकी तरफ आने के बारे में सोच विचार कर रहे हैं और जल्दी आएंगे। यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आया है जो कि बहुत ही अच्छा है। हो सकता है कि ये पर्सन ने डिवोर्स के लिए फाइल किया था और कहीं ना कहीं इस पर्सन को डिवोर्स मिलने वाला है, आ, जैसे कि नवंबर महीने तक, क्योंकि 11 नंबर का कार्ड है, तो नवंबर महीने तक इस पर्सन को अगर डिवोर्स मिलता है तो दिसंबर या 2025 में आप दोनों की शादी हो सकती है या आप दोनों एक साथ रह सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आ रहा है। क्लेम कीजिए इस एनर्जी को, क्योंकि 11 नंबर का कार्ड जस्टिस है, तो न्याय आपको मिलेगा, न्याय उनको मिलेगा। अगर वो किसी ऐसे रिश्ते में फंसे हुए थे जहाँ पर ज़बरदस्ती उनकी शादी कराई गई थी किसी के साथ, अरेंज मैरिज, और उनको फिर टॉर्चर किया गया है या फिर खुशी नहीं मिली उस पर्सन के साथ, तो उन्होंने सोचा होगा कि मुझे इसमें से निकल कर अपनी खुद की ज़िंदगी जीना है, ऐसे व्यक्ति के साथ जीना है जिसके साथ मैं खुश रह सकूं। तो कहीं ना कहीं आपका फैसला है डिवोर्स लेने का या फिर आपके पार्टनर का फैसला है डिवोर्स लेने का, और नवंबर तक आपको डिवोर्स मिलेगा, उसके बाद आप नई शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर फील होता है। नेक्स्ट कार्ड जो यहाँ पर आया है वो है king of cups. King of cups एक पॉजिटिव कार्ड है जहाँ पर इमोशनल बैलेंस है, साथ ही साथ ये पर्सन फोकस्ड है कि आपके साथ ही उनको ज़िंदगी गुजारनी है, जो भी उनकी ज़िंदगी है उनके साथ ही हो, ऐसा उनका सपना है। आपको पाना चाहते हैं, आपको एक जीवन साथी के रूप में ये पर्सन देखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अ, इनका स्वभाव ऐसा है ना कि आप इनके प्यार को नहीं देखते, लेकिन सिर्फ इनकी नाराज़गी, एटीट्यूड और अ, जैसे कि अ, थोड़ी सी गुस्सा है उसको देखते हैं, लेकिन अंदर अगर इस पर्सन की झांक कर देखेंगे तो आप ही आप हो, ऐसा मुझे फील होता है। तो ये पर्सन भी नाराज़ रहते हैं ना कि ये सोचकर कि क्यों आप क्यों नहीं उनके प्यार को समझते, क्योंकि ये तो आपसे प्यार करते हैं, भले ये बाहर से सख्त हैं लेकिन अंदर से नरम है, तो क्यों वो दूसरी साइड इनकी आप क्यों नहीं देखते कि ये सच में आपसे प्यार करते हैं, सच में आपसे मोहब्बत करते हैं, सच में आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं ज़िंदगी भर का, आपको वो झूठा वादा नहीं करना चाहते या फिर आपको नहीं धोखा देना चाहते, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन बैलेंस में आते हुए भी मुझे नजर आते हैं। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि के पर्सन हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो लकी नंबर्स आपके लिए आए हुए हैं वो है 3 नंबर जो कि लकी है, 11 नंबर आपके लिए लकी है, 17 नंबर और 20 नंबर आपके लिए लकी है, साथ ही साथ 14 नंबर भी आपके लिए लकी है। इस डेक से कुछ कार्ड्स लेंगे और एंड अप करेंगे इस रीडिंग को, देखेंगे कि क्या एनर्जी आ रही है। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, जो भी व्यूअर्स इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, जो भी लोग परेशान होकर no contact सिचुएशन में अगर हैं या सेपरेशन में हैं, उनके पार्टनर की क्या है फीलिंग्स और क्या सोच रहे हैं वो, या फिर आगे कैसा रहेगा दोनों का रिश्ता, प्लीज़ बताने की कोशिश कीजिए। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। तो यहाँ पर सन का कार्ड, एक न्यू बिगनिंग, नई शुरुआत दोनों के बीच होगी और कहीं ना कहीं पर्सन खुद चाहते हैं कि नई शुरुआत आपके साथ हो। इनको एक मौका आप दें ताकि ये आ, अपने प्यार को प्रूव करे, अपने प्यार को कहीं ना कहीं आपको जताएं कि वो कितनी मोहब्बत करते हैं या फिर आपके बिना वो कितने अकेले हैं। अगर आप तकलीफ में हैं no contact सिचुएशन में, तो वो आपको बताना चाहते हैं कि वो भी तकलीफ में ही है। कहीं ना कहीं जितनी परेशानी आपको हो रही है उनको भी हो रही है। हो सकता है कि आपकी गलती है, उनकी गलती है, किसने किसको नज़रअंदाज किया, ये सब चीज़ें भुलाकर एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और इस रिश्ते में आगे फ्यूचर भी बहुत ही अच्छा रहेगा। अगर सच में एक दूसरे से आप कमिटेड रहते हैं, शादी हो जाती है आपकी, भले वो कोर्ट मैरिज है। यहाँ पर मुझे ये भी लगता है कि अगर आप डिवोर्सी हैं और शादी करना चाहते हैं तो एक अच्छा फैसला है। अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचिए आप, तभी उसे हासिल कर सकते हैं। जब तक आप सपने नहीं देखते तब तक आप कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। तो अगर आपने फिर से एक न्यू चांस अपने आप को देने के बारे में सोचा है कि पहला आपका डिवोर्स हुआ है, बुरा वक्त रहा है, लेकिन अभी किसी के साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं, तो सच में मुझे पॉजिटिव कार्ड यहाँ पर दिखाई देता है जो कि कहता है कि आपकी ज़िंदगी आगे इस पर्सन के साथ बहुत ही खूबसूरत रहेगी और इस पर्सन का प्यार आपको ज़रूर मिलेगा। विश्वास रखें यूनिवर्स के ऊपर, विश्वास रखें डिवाइन के ऊपर, क्योंकि वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ते। इंसान साथ छोड़ सकते हैं लेकिन डिवाइन, यूनिवर्स, एंजल्स आपका साथ कभी नहीं छोड़ते। यहाँ पर हायरोफेंट लगातार पॉजिटिव कार्ड्स आ रहे हैं, पाँच नंबर का कार्ड है और ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं। इनकी खुशी, इनकी स्माइल आपके साथ जुड़ी हुई है। जब भी ये आपकी तस्वीर देखते हैं, जब भी ये आपकी वॉइस नोट सुनते हैं या वॉइस मैसेज सुनते हैं, तो इनके चेहरे पर हंसी आती है। आपका आवाज़ इनको बहुत ही आकर्षित लगता है। इन जो भी आपने तोहफे दिए हैं इस पर्सन को, ये इन्होंने संभाल कर रखे हैं, उनको देखकर भी आप ही याद आते हो। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव एनर्जी दोनों के बीच है और कहीं ना कहीं नई शुरुआत भी होते हुए मुझे नजर आती है। तो क्लेम कीजिए इस एनर्जी को, क्योंकि बहुत ही अच्छा फ्यूचर दोनों के बीच मुझे दिखाई देता है जो कि पॉजिटिव है और आगे तक जाएगा इस रिश्ता। एक बॉटम ऑफ the deck एक कार्ड लेंगे, कौन सा कार्ड आया है, तो यहाँ पर नई शुरुआत फिर से बार बार वही कार्ड्स आ रहे हैं। एस ऑफ कप्स एक नंबर का कार्ड और कहीं ना कहीं नई शुरुआत। अगर आप सिंगल हैं तो आपकी ज़िंदगी में कोई आ रहा है, सोलमेट कनेक्शन, डिवाइन कनेक्शन जल्दी आपको मिलेगा या ऑलरेडी मिला है ऐसा मुझे लगता है। सोशल मीडिया के थ्रू मिला है आपको, जिसके साथ आजकल आप चैट कर रहे हैं और आपको पसंद आने लगा है ऐसा मुझे लगता है। या फिर किसी नई जगह पर आपने जॉब ज्वाइन किया है, वहाँ पर कोई आपको पसंद आने लगा है, तो उस पर्सन के दिल में भी आपके लिए फीलिंग्स है, ऐसे ही कार्ड कहता है। तो अगर कोई नया रिश्ता जोड़ना चाहता है तो हंड्रेड परसेंट होगा यहाँ पर। अगर आपका no contact सिचुएशन था तो आपके पार्टनर आपके साथ फिर से न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, तो स्ट्रॉन्ग दोनों तरफ से इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, भावनाएँ हैं, दिल में जगह है एक दूसरे के लिए, जो कि गुस्से में आकर या किसी भी सिचुएशन में आकर आप दोनों अलग हुए थे, लेकिन फिर से यूनिवर्स आपको एक करना चाहता है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई हुई है। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, सभी लगभग सभी राशियाँ आई हैं, क्योंकि एम्प्रेस का कार्ड आया है तो सभी बारह राशियाँ इसमें आ गई है। तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर रीडिंग आपके साथ ज़रा भी रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, Instagram पर मुझे फॉलो कीजिए। मेरा एक दूसरा चैनल भी है 555 divinetarot, वहाँ पर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जब भी मैं लाइव करूँ वहाँ पर आपको फ्री में आपके सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.